हेलो फ्रेंड्स, आज हम jade plant के बारे में सब कुछ, इसकी डिटेल, कैसे इसको लगाना है, किस पॉट में लगाना है, कैसे इसकी केयर करनी है, इन सभी विषय पर हम बात करेंगे और इसकी विंटर में कैसे केयर करनी है इस विषय पर भी। तो आज वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सभी का फेवरेट jade plant ग्रो करना बहुत ही आसान है। इसकी छोटी से छोटी कटिंग हम लगाते हैं तो बहुत जल्दी से ये लग जाती हैं और इसको बहुत बड़ी कटिंग की ज़रूरत नहीं होती है। बस ध्यान रखना होता है कुछ बातों का। जब भी आप कटिंग लें, थोड़े हेल्दी प्लांट की कटिंग लीजिए और मिट्टी उसकी नॉर्मल बनाइए, रेतीली मिट्टी में उसको लगाइए। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मीडिया कोकोपीट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। वो एक एक परसेंट होता है कि जिसको हंड्रेड परसेंट कटिंग ग्रो करनी है तो आप कोकोपीट लगा ले सकते हैं, लेकिन मिट्टी में, नॉर्मल मिट्टी में भी इसकी कटिंग चल जाती है। बस ध्यान रखना है कि प्लांट की कटिंग, हेल्दी प्लांट की कटिंग हमें इसकी लेनी है। छोटी से छोटे पॉट में छोटी से छोटी कटिंग भी हम लगा देते हैं तो वो उसमें भी जड़ें आ जाती हैं। पॉट साइज़ आप कैसा भी ले सकते हैं। हैंगिंग बास्केट इस प्लांट की बनाई जा सकती है। गोल हैंगिंग बास्केट में भी इसको लगाया जा सकता है। इस प्लांट को हम टोपियारी का लुक, पेड़ का लुक कैसे भी दे सकते हैं, पत्ती छोटी होने की वजह से। लेकिन इस प्लांट की जड़ें बहुत कम होती हैं, इसलिए हमें बहुत बड़ा प्लांटर इसका नहीं लगाना है। जैसे कि 10-12 इंच का प्लांटर हमको इसको नहीं देना है। ये बास्केट है मेरी हैंगिंग बास्केट, सिर्फ 5-6 इंच की है और आपने देखा था कि कितना बड़ा प्लांट हो चुका है, काफ़ी लंबी लंबी स्टेम हो चुकी है। इसको भी आप देख लीजिए, सिर्फ 3 इंच का या 4 इंच का ये प्लांटर है और लंबी लंबी स्टेम हो चुकी है। ये इसमें 2 साल से लगा हुआ है और काफ़ी अच्छे से हेल्दी है प्लांट। हेल्दी प्लांट के लिए हमें कुछ ही बातों का ध्यान रखना होता है, केयर का, जो कि आज आगे की वीडियो में भी आप देखते रहेंगे। ये देख लीजिए, छोटा सा है, सिर्फ 2 फिंगर का, और ये कप है। इन चीज़ों में भी आप इसकी एक एक दो दो कटिंग लगाएंगे तो वो चल जाएगा और जब ये भर जाता है तो काफ़ी सुंदर लगता है। जो कटिंग मैंने अभी छोटी सी मटकी में, आइसक्रीम की मटकी में लगाई थी, आप उसकी कटिंग देख सकते हैं अब कितनी लंबी हो चुकी है। यदि आपको ऐसा लगता है कि इसमें ग्रो नहीं होती है तो ये आपके सामने है। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें जड़ें बहुत कम होती हैं, इसलिए एक दो कटिंग आप छोटे-छोटे कप, मग या किसी भी छोटे से छोटे सुंदर से पॉट में आप लगा सकते हैं। इस प्लांट की बॉन्साई और टोपियारी भी बनाई जाती है क्योंकि इसकी पत्तियां छोटी होती हैं। जैसे भी हम दे शेप देना चाहें वैसे ही इसकी शेप हो जाती है। स्टेम मोटा है तो ट्री का लुक दे सकते हैं, स्टेम पतली है तो हम इसको टोपियारी का लुक दे सकते हैं। जी धीरे धीरे हम इसकी स्टेम जो लंबी जाती जाएंगी उनकी पिंचिंग करते रहेंगे और उससे ये घना हो जाएगा, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। टोपियारी का डिज़ाइन आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी इसको सजा सकते हैं।
थोड़ी मोड़ी डेकोरेशन के साथ भी इस प्लांट को रखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। अब केयर की बात करते हैं, अब बात आती है सनलाइट की। तो ये प्लांट इंडोर नहीं है, सबसे पहले ये ज़रूरी है क्योंकि इस प्लांट को यदि इंडोर रखते हैं तो पत्तियाँ इसकी बहुत कम आएंगी, इस टाइम खाली खाली नज़र आएगी। धूप में रखेंगे तो इस तरह से ये घना हो जाएगा, पत्तियाँ ही पत्तियाँ नज़र आएंगी, पूरा भरा रहेगा, बहुत पास पास पत्तियाँ आती हैं, इसलिए इसको पाँच छः घंटे की धूप ज़रूर दे दीजिए। पाँच छः घंटे से ऊपर हो जाए तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और थोड़ी सी तीन चार घंटे की हो जाएगी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इस प्लांट में क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, पीली पत्तियां झड़ती हैं तो ये एक नेचुरल प्रोसेस है, इससे घबराना नहीं है। दूसरा आता है इसकी जड़ें गलने लग जाती हैं और ये स्टेम ऊपर से टूट जाता है, नीचे की स्टेम गल जाती है। ये होता है ओवर वाटरिंग की वजह से। तो इस प्लांट में पानी बहुत कम देना है, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। जब भी ओवर वाटरिंग होती है तो उसकी जड़ें गल जाती हैं, पत्तियां सिकुड़ने लगती हैं। पत्तियां देखकर भी आप इसका पता लगा सकते हैं कि जड़ें गल चुकी हैं। इसका मतलब ऊपर से स्टेम टूट जाएगी और उस टूटी हुई स्टेम को हम नीचे से थोड़ी सी पत्तियां हटाकर फिर से कटिंग लगाकर ग्रो कर सकते हैं और ये आसानी से ग्रो हो जाता है। लेकिन यदि स्टेम बहुत ज़्यादा गल चुकी है, ऊपर की हेल्दी नहीं है, तब वो कटिंग हमारी फिफ्टी परसेंट ही चल पाती है, तब नहीं चल पाती है। तो इस तरह से, क्योंकि बरसात में ज़्यादातर ओवर वाटरिंग हो जाती है और इस तरह हमारा ये प्लांट गलने लगता है। तो इसको हमें बस ज़्यादा पानी से बचाना होता है या फिर ज़्यादा बारिश से, और ख़ुद से भी कोशिश कीजिए कि मिट्टी बिल्कुल सूख जाए तभी पानी दीजिए। और को एक दो दिन यदि हम भूल भी जाते हैं इसमें पानी देना तो इस प्लांट को कोई प्रॉब्लम नहीं है। फर्टिलाइज़र की बात करें तो फर्टिलाइज़र इस प्लांट को बहुत कम चाहिए क्योंकि फ्लावर इसमें नहीं आते हैं, बीज इसमें नहीं बनते हैं, सिर्फ पत्तियां होती हैं और इसकी वजह से इसको सिर्फ और सिर्फ धूप चाहिए और थोड़ा सा पानी चाहिए। इसलिए इसको फर्टिलाइज़र आप छः महीने में भी देंगे तो भी ये काम करेगा। इसमें इसकी केयर के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है और ये एक लकी प्लांट भी माना जाता है, इसलिए सभी इस प्लांट को अपने घर में लगाना पसंद करते हैं। विंटर में ये प्लांट डोरमेंट हो जाता है, लेकिन डोरमेंसी टाइम में इस प्लांट की पत्तियां झड़ती नहीं हैं, जैसी हैं वैसी ही रहती हैं, बस इसकी ग्रोथ रुक जाती है। थोड़ी बहुत हरी पत्तियां झड़ती हैं तो वो डरने की बात नहीं होती है, फिर से वो अच्छे से
ग्रो होने लग जाता है। तो सर्दियों में इसे पूरे दिन की धूप में रखिए, थोड़ा पाले से बचा सकते हैं तो वो बचा लीजिए, बाकी इसकी कोई केयर नहीं है। प्लांट अच्छा लगा हो तो अपने घर पर ज़रूर लगाइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.